अस्सलामुअलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम बाबा।
क्या तुम आज की कहानी के लिए तैयार हो?
हाँ।
बहुत बढ़िया। इंशाअल्लाह आज मैं तुम्हें नबी मूसा अलैहिस्सलाम की कहानी सुनाऊंगा।
वो कौन थे बाबा?
नबी मूसा अलैहिस्सलाम को islam में एक नबी, एक संदेशवाहक और मार्गदर्शक का स्थान प्राप्त है। ऐसे अकेले व्यक्ति हैं जिनकी चर्चा quran में सबसे अधिक की गई है। quran हमें यह बताती है कि नबी को allah ने मिस्र के राजा और इजरायलियों का मार्गदर्शन करने और उन्हें चेतावनी देने के लिए भेजा था।
अरे वाह, मुझे कहानी सुनाइए ना बाबा।
ठीक है, अब ध्यान से सुनो। कहानी नबी मूसा अलैहिस्सलाम की। नबी मूसा अलैहिस्सलाम एक राजकुमार के रूप में बड़े हुए। उस समय प्राचीन मिस्र का राजा फराओ याकूब अलैहिस्सलाम के अनुयायियों से अत्यंत क्रूर व्यवहार करता था। ये अनुयायी इज़राइल की संतानों के नाम से जाने गए। उन्हें दासों की तरह रखा जाता और बहुत कम वेतन में परिश्रम कराया जाता और कई बार तो कुछ भी नहीं दिया जाता। फराओ चाहता था कि इजरायली केवल उसका आदेश माने और उसके ईश्वर की आराधना करें। इसी प्रकार मिस्र में और भी कई राजवंश आए और उन्होंने स्वयं को ईश्वर माना या फिर ईश्वर का प्रवक्ता। कई वर्ष बीत गए और क्रूर फिरौन को फराओ कहा जाने लगा। वो इजरायलियों से अत्यधिक घृणा करता था। वो इजरायलियों को दंड देने का कोई भी अवसर नहीं छोड़ता था। वो साम्राज्य में उनकी दिन दूनी रात चौगुनी प्रगति देखकर उनसे बहुत द्वेष रखता था। एक रात जब फराओ सो रहा था, उसने एक स्वप्न देखा। अपने स्वप्न में उसने देखा कि एक बड़ा सा आग का गोला आकाश से नीचे आया और उसने पूरे नगर को जला डाला। आग ने मिस्र के निवासियों के घरों को जला डाला, लेकिन इजरायलियों के घरों को कोई हानि नहीं पहुंची। फराओ भयभीत हो गया। उसे अपने स्वप्न का अर्थ समझ नहीं आया, इसलिए उसने अगले दिन मौलवियों और जादूगरों को बुलाया। फिर उसने उनसे अपने स्वप्न का अर्थ पूछा। मौलवी ने उससे कहा, इसका अर्थ है इजरायलियों के यहां एक लड़के का जन्म होगा और मिस्र के लोग उस लड़के के हाथों मारे जाएंगे। फराओ क्रोधाग्नि में जल उठा। उसने आदेश दिया कि इजरायलियों के यहां जन्म लेने वाले हर लड़के को मार दिया जाए और सैनिकों ने इजरायलियों के यहां जन्म लेने वाले हर लड़के की हत्या करनी आरंभ कर दी।
जब नबी मूसा अलैहिस्सलाम ने जन्म लिया, नबी का जन्म एक निर्धन इजरायली परिवार में हुआ। उनका एक बड़ा भाई था जिसका नाम हारून अलैहिस्सलाम था और उनकी एक बहन भी थी। अल्लाह सुब्हानल ताला के पास नबी के लिए एक योजना थी। उन्होंने उनकी मां को आदेश दिया कि वो उन्हें एक टोकरी में रखें और उसे नील नदी में बहा दें। मूसा अलैहिस्सलाम की मां ने वही किया जो उन्हें कहा गया था। उन्होंने उन्हें बहती हुई नदी में छोड़ दिया। उनका हृदय अपने बेटे के लिए बहुत दुखी था। वो जानती थीं कि अब तक अल्लाह ने उनके पुत्र को सुरक्षित रखा है और आगे भी कोई हानि नहीं पहुंचने देंगे। जब टोकरी दूर बह गई तो उन्होंने अपनी पुत्री से टोकरी का पीछा करने को कहा और ये पता लगाने को कि उनके पुत्र को कोई हानि नहीं पहुंची है। टोकरी नदी में लंबे समय तक बहती रही और नबी की बहन उसका पीछा करती रही, जैसा कि उनकी मां ने उन्हें आदेश दिया था। अल्लाह टोकरी का मार्गदर्शन कर रहे थे। कुछ समय नील नदी में प्रवाहित होने के बाद वो टोकरी एक पतली धारा में प्रवेश कर गई। उस धार में फराओ की पत्नी स्नान कर रही थी। जब उसने वो टोकरी देखी तो अपनी सेविकाओं से उसे तट पर लाने को कहा। जब उसने बच्चे को देखा तो उसे उस पर प्रेम उमड़ आया। फराओ की पत्नी फराओ से बहुत अलग थी। वो एक विश्वासी और दयालु महिला थी। उसे बच्चे के लिए तीव्र उत्कंठा थी। जब उसने उस बच्चे को देखा तो उसे गले लगा लिया और चूमने लगी। पत्नी को एक बच्चे को प्रेम करता देखकर फराओ आश्चर्य में पड़ गया। प्रसन्नता के मारे उसकी पत्नी की आंखों से आंसू निकल रहे थे और ऐसा उसने पहले कभी नहीं देखा था। मुझे ये बच्चा रखने दो, ये हमारा पुत्र होगा, उसने अपने पति से निवेदन किया। फराओ मना नहीं कर पाया और उन्होंने उस बच्चे को ग्रहण करने का निर्णय किया। कुछ समय बाद बच्चे को भूख लगने लगी और उसने रोना आरंभ कर दिया। रानी ने तब कुछ दाइयों को उसे दूध पिलाने के लिए बुलाया, किंतु बच्चे ने उनमें से किसी का भी दूध नहीं पिया। और फिर सैनिक उसकी बहन को रानी के पास लेकर आए। ये लड़की टोकरी का पीछा कर रही थी, उन्होंने बताया। बहन ने उत्तर दिया, मैं तो बस जिज्ञासावश टोकरी का पीछा कर रही थी रानी जी। जब उसने अपने भाई को रोते हुए देखा तो उसे चिंता हुई और उसने बता ही दिया, मैं किसी को जानती हूँ जो इसे दूध पिला सकता है। रानी सहमत हो गई और उन्होंने सैनिकों को उस महिला को लाने का आदेश दिया जिसके बारे में वो छोटी लड़की बात कर रही थी। नबी की बहन फिर अपनी मां को ले आई और उन्होंने दूध पिलाना आरंभ कर दिया। जैसे ही उन्होंने बच्चे को छाती से लगाया, उसने दूध पीना आरंभ कर दिया। फराओ ये सब देखकर आश्चर्यचकित रह गया और उसने पूछा, तुम हो कौन?
इस बच्चे ने किसी और का दूध नहीं पिया, पर तुम्हारा कैसे? नबी की मां ये जानती थी कि अगर उन्होंने सच बोला तो वे बच्चे की हत्या कर देंगे। इसलिए उन्होंने कहा, मेरा दूध मीठा और सुगंधित है, इसलिए कोई बच्चा मना नहीं करता। उनके उत्तर ने फराओ को संतुष्ट कर दिया और उन्हें दाई के पद पर नियुक्त किया गया। मूसा अलैहिस्सलाम महल में एक राजकुमार की तरह बड़े हुए। allah ने उन्हें अच्छे स्वास्थ्य, शक्ति, ज्ञान और बुद्धि का उपहार दिया। वो बहुत दयालु थे, इसलिए निर्बल और पीड़ित व्यक्ति गाहे बगाहे उनसे सहायता मांगने आते। एक दिन नगर में भ्रमण करते हुए उन्होंने देखा कि मिस्र का एक सैनिक एक इजरायली व्यक्ति को मार रहा था। जब इजरायली ने नबी को वहां देखा तो उनसे सहायता मांगने लगा। नबी ने उस निरीह की सहायता करने का निर्णय लिया। उन्होंने सैनिक से हिंसा बंद करने को कहा। सैनिक ने उनसे ही प्रमाण मांगते हुए उनके बारे में पूछा और कुछ ऐसा कह दिया जिससे नबी को बहुत क्रोध आया। सर्वप्रथम नबी ने सैनिक को समझाने का बहुत प्रयत्न किया, किंतु उसने एक न सुनी। फिर नबी ने उस पर एक शक्तिशाली प्रहार किया जिससे वो वहीं धराशायी हो गया और उसकी मृत्यु हो गई। जब उन्हें यह भान हुआ कि उन्होंने क्या किया है, तब उनके मस्तक से ठंडा पसीना छूट पड़ा। उन्होंने अपने आप से कहा, यह शैतान का काम है, उसने मुझे पथभ्रष्ट किया है। नबी जानते थे कि जब तक किसी पर अभियोग न चले और वो अपराधी सिद्ध न हो, तब तक उसे मारना पाप है। वो वहीं घुटनों पर बैठ गए और allah से प्रार्थना करने लगे, ऐ मेरे मालिक, मैंने अपनी आत्मा को मैला कर दिया है, मुझे क्षमा कर दें। अगले दिन उन्होंने उसी इजरायली व्यक्ति को एक और व्यक्ति के साथ लड़ाई करते देखा। नबी ने निर्बल की सहायता की और बोले, लगता है तुम प्रतिदिन किसी न किसी से झगड़ते रहते हो। इजरायली भयभीत हो गया और बोला, मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझे मत मारिए, जैसे कि आपने कल उस सैनिक को मार डाला था। इस इजरायली के साथ जो मिस्र का निवासी लड़ रहा था, उसने ये पूरी बात सुनी और जाकर अधिकारियों को बता दी। अगले दिन जब मूसा अलैहिस्सलाम नगर में भ्रमण कर रहे थे तो एक व्यक्ति उनके पास दौड़ता हुआ आया। मूसा, सैनिक तुम्हें पकड़ने आ रहे हैं, समय रहते यहां से चले जाओ। उस आदमी ने कहा। नबी जानते थे कि मिस्र में हत्या का दंड मृत्यु है, इसलिए उन्होंने मिस्र छोड़ने का निर्णय लिया। नबी ने बहुत शीघ्रता में मिस्र छोड़ा, यहां तक कि वो वस्त्र भी नहीं बदल पाए। वो यात्रा के लिए तैयार नहीं थे, उनके पास कोई साधन नहीं था और ना ही कोई जत्था। जैसे ही उन्हें चेतावनी मिली, वो वहां से चले गए।
माशाअल्लाह, ये एक बहुत अच्छी कहानी थी।
<laughs> मुझे प्रसन्नता है तुम्हें अच्छी लगी बेटा।
हाँ बिल्कुल।
ठीक है, तो मुझे बताओ, फराओ ने इज़राइल में जन्म लेने वाले प्रत्येक बच्चे को मारने का आदेश क्यों दिया?
हम्म, क्योंकि मौलवी ने उन्हें चेतावनी दी थी।
उन्होंने कहा था कि इजरायलियों के घर एक बेटा पैदा होगा जो मिस्र के लोगों की मृत्यु का कारण बनेगा।
माशाअल्लाह, ये सही है। अब मुझे बताओ, नबी की मां ने उन्हें कैसे बचाया?
allah ने उन्हें अपने बच्चे को टोकरी में रखकर नील नदी में प्रवाहित करने का आदेश दिया।
और क्या तुम मुझे बता सकते हो वो टोकरी किसे मिली?
वो टोकरी रानी को मिली और उसने उस बच्चे को गोद ले लिया।
बहुत अच्छे। अब मुझे बताओ, नबी को मिस्र क्यों छोड़ना पड़ा?
क्योंकि एक इजरायली को बचाने के प्रयास में नबी से मिस्र के सैनिक की हत्या हो गई। जब सैनिक उन्हें पकड़ने आए तो नबी ने देश छोड़ दिया।
ये बहुत बढ़िया था। और अब आज के लिए इतना ही। मैं तुम्हें कल एक और कहानी सुनाऊंगा। शुभ रात्रि मेरे बच्चे।